Hi everyone, welcome to study spring. और ये वीडियो उनके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है जो ऑनलाइन पढ़ाना चाहते हैं या फिर वैसे एजुकेटर जो अनअकैडमी में पढ़ाते थे और वे अब अनअकैडमी छोड़ चुके हैं और वो अपने education वाले क्षेत्र को कंटिन्यू करना चाहते हैं। तो ये उनके लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि जिस तरीके से मैं अपना वीडियो बनाता हूँ सेम उसी तरीके से आपके साथ मैं शेयर करूंगा कि मैं अपना वीडियो कैसे बनाता हूँ। तो चलते हैं हम अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे, जहां से मैं आपके साथ सारी बातें शेयर करता हूं।
इसके लिए सबसे पहले हम अपने पावर पॉइंट को ओपन करते हैं। जैसे हम अपने पावर पॉइंट को ओपन करते हैं तो हमारे पास ब्लैंक सीट का ऑप्शन मिलता है। इसके बाद हम ऊपर वाला जो टाइटल का जो ऑप्शन आता है इसको हम यहाँ से कट करते हैं और बाकी सबटाइटल वाले को यहाँ तक कवर करते हैं। अब आते हैं हम इसके राइटिंग स्टाइल के ऊपर। तो यहाँ पे मैं क्लिक करके इसको स्टार्टिंग से कर लेता हूँ और इसके बाद मैं इसको करता हूँ कॉपी। जैसे ही मैं इसको कॉपी करता हूँ उसके बाद फिर यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड के लिए मैं इसी को पेस्ट कर देता हूँ। अब आती है बात इसको इंसर्ट करने की। तो इसमें हम सबसे पहले आते हैं जो वो आपका आ जाता है यहाँ पे ट्रांजिशंस की बात। ट्रांजिशंस में सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसमें ट्रांजिशंस लगाने के लिए यहाँ पे ऑर्गेमी करके एक ट्रांजिशन आता है, इसको क्लिक कर लेते हैं और फिर क्या करते हैं इसके ऊपर क्लिक करके और फिर हम इसमें भी सेम ट्रांजिशन लगा देते हैं। अब आती है बात कि यहाँ पे जो भी चीज आप लिखना चाहते हैं, चाहे वो आपका हिंदी हो या फिर आपका अंग्रेजी हो, आप उसमें लिख सकते हैं। ये क्लियर होता है, इसमें बहुत सारी बातें नहीं होती हैं। तो ये आपका पावर पॉइंट का बात है। जैसे सपोज that power point में अभी हमको लिखना है सनी, तो मैं अपना नाम लिख लिया और बाकी बहुत सारी चीजें जो है वो अगर आपको एमसीक्यूज यहाँ पे तैयार करना है तो आप केवल ए लिख के फिर डॉट देकर के स्पेस दीजिएगा और फिर अगर यहाँ पे आप कुमार लिखते हैं और जैसे ही इंटर कीजिएगा तो बी का ऑप्शन खुद आ जाता है। ये पावर पॉइंट की अपनी जो है वो स्पेशल फीचर्स होती है। अब आते हैं हम लोग की पावर पॉइंट के ऊपर। फिर हम इस पे जो लिखते हैं आसानी से आपको दिखाई देता है, वो कैसे दिखाई देता है। तो इसके लिए हमारा जो प्रेजेंटेशन होता है उसको हम यहाँ पे व्यू कर देते हैं और फिर आता है ये इस तरीके का आपका प्रेजेंटेशन बनकर के चला आएगा। नीचे आपका ऑप्शन होता है पेन का। आप जैसे ही इस पेन को क्लिक कीजिएगा तो आपके पास ऑप्शंस आ जाएंगे पेन के कलर का। तो आपको यहाँ पे कोई एक कलर सेलेक्ट कर लेना है, जैसे मैंने येलो सेलेक्ट कर लिया। और फिर हम यहाँ पे लिखने के लिए जो है वो आपका वाकम का एक पेन टैब आता है, इसको मैं यूज करता हूँ। ये अभी आपको 3700 रुपीज तक अप्रॉक्स मिल जाएंगे। तो इसका यूज मैं करता हूँ। साथ में प्रॉपर लाइटिंग और माइक जो है वो मैं यूज करता हूँ। यहाँ पे अभी मैं अपने लैपटॉप के माइक का यूज करता हूँ और साथ में जो कैमरा है उसका मैं यूज करता हूँ। लेकिन आप देखते हुए मेरे बैकग्राउंड में डायरेक्ट स्क्रीन दिखाई देता है आपको, जो भी स्क्रीन आपको दिखाई देता है उसके लिए मैं जो है वो ग्रीन स्क्रीन का यूज करता हूँ, क्योंकि वहां से हम अपने बैकग्राउंड के स्क्रीन को आसानी से रिमूव कर देते हैं। और वो जो मैं रिमूव करता हूँ और फिर वीडियो को मैं रिकॉर्ड कैसे करता हूँ अपने स्क्रीन को, अब वहाँ पे आते हैं। तो इस जगह पे आपको अगर लिखना हो तो आप आसानी से ऐसे लिख सकते हैं। ये जो है वो बहुत सिंपल होता है, ये आ जाता है आपका। अब हम आते हैं कि लास्टली हम अपना स्क्रीन रिकॉर्ड कहाँ से करते हैं। तो स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए हम कैमटेशिया नाम का एप्लीकेशन यूज करते हैं, जो अभी यहाँ पे आपका जो चल रहा है, तो यहाँ पे ये रिकॉर्डिंग हो रहा है। कुछ लोगों का कहना है कि कैमटेशिया अगर हम लेंगे तो फिर यहाँ पे हमारे पास पेन टैब के लिए इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। आप जो है उसमें एक ड्रॉ का ऑप्शन आता है, वहां से आप ड्रॉ करके और आसानी से जो है इस तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हैं। इसमें जो आपके स्क्रीन पे लिखा हुआ आ जाएगा। ये फ्री ऑफ कॉस्ट इसमें सर्विसेज दिए होते हैं, तो ये मैं यूज करता हूँ। और साथ में मैं प्रॉपर साउंड के लिए अपने लैपटॉप का ही माइक यूज करता हूँ, लेकिन आप चाहें तो बोया का माइक यूज कर सकते हैं। और साथ में जो है वो आप प्रॉपर लाइटिंग के लिए एक लाइट ले सकते हैं। तो ये था, इस तरीके से मैं अपना वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ और इस तरीके से मैं एनिमेशन करता हूँ अपने वीडियो में। बाकी कंटेंट आपको खुद तैयार करने होते हैं, जैसे आपको कंटेंट तैयार करना है। और इससे रिलेटेड अगर आपको और कोई क्वेरीज होंगी तो आप डायरेक्ट हमसे पूछ सकते हैं। तो ये था आज के वीडियो के लिए। जितने भी हमारे टीचर्स हैं जो ऑनलाइन पढ़ाना चाहते हैं, अगर उनको किसी भी तरीके का कोई प्रॉब्लम हो तो नीचे दिए गए टेलीग्राम जो चैनल है study spring discussion, या फिर आप जो है वो हमें डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हैं फेसबुक पर study spring जो अपना फेसबुक पेज है उससे। तो ये हमारे कांटेक्ट हैं जहां से आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको वो हर एक चीज़ बताऊंगा जो आपको ऑनलाइन पढ़ाने में मदद करेंगी। अगर आपको इस तरीके का कोई प्रॉब्लम आता है तो आप हमसे डायरेक्ट मिल सकते हैं। तो ये था आज के वीडियो के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and good bye.